चीन को घेरने के इरादे से भारत ने अमेरिका के लिए जंग का मैदान तैयार कर दिया है। भारत की सालों की मेहनत चीन का पसीना निकाल रही है। हालात ऐसे हैं कि चीन बस खाली हाथ बैठकर हाथ पीट रहा है। भारत में अमेरिकी प्रतिनिधियों के आगमन के साथ ही चीन को बड़ी टेंशन हो रही है। टेंशन दलाई लामा के उत्तराधिकारी को लेकर। अब चीन को डर है कि तिब्बत के अगले दलाई लामा के नाम का ऐलान जल्द हो सकता है। इससे बड़ा डर ये कि कहीं इस नाम की घोषणा बिना चीन की मर्जी से, बिना चीनी हस्तक्षेप के भारत की धरती से ना हो जाए।
नैन्सी पेलोसी ये धर्मशाला गए हैं और दलाई लामा से भी मिल रहे हैं। उस जो आपको पता है यू एस कांग्रेस ने एक रिजॉल्व तिब्बत एक्ट भी पास किया है।
So China has now been uh, protesting Nancy Pelosi's visit to Tibet and warning the U S of resolute measures.
हुआ ये है कि एक तरफ से तो ज़ाहिर बात है कि चाइना ने रिएक्ट किया है। आप देखिए ना, इंडिया ये स्पेस प्रोवाइड कर रहा है, इंडिया ये स्पेस प्रोवाइड कर रहा है अमेरिकन्स को, ये स्पेस कोई और मुल्क प्रोवाइड नहीं कर सकता।
भारत ने भी आपको देखा ही होगा, एक दो हफ्ते पहले बोला था कि तीस नाम बदल रहे हैं हम लोग, उसमें काम चल रहा है Tibet के अंदर और जल्दी ही मैप उसका भी रिलीज हो जाएगा।
बल्कि बिलखसूस मेरा बहुत ज़्यादा जो बिजनेस रिलेशन है वो भारत के साथ है और मुझे दुख होता है कि हम इकट्ठे एक सफ़र में निकले थे और हम बहुत पीछे रह चुके हैं। ये सबसे बड़ी मुझे तकलीफ ये होती है।
भारत के अंदर जो आ, अमेरिका के जो एन एस ए हैं, जैक सुलिवन का दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट दौरा है वो।
कभी तो टाइम आएगा जब आप बोलोगे बस हो गया यार, अब टाइम है चाइना को उसकी ही जब लैंग्वेज में जवाब देने का, ये वो टाइम है।
मैं छोटी सी मिसाल देना चाहता हूं आपके भारत के साथ, वहां पे डुअल नेशनैलिटी बैन है। आपके सारे जजों, आपके सारे जज, जितनी एस्टेब्लिशमेंट है, सबके बीवी बच्चे डुअल सिटीजन है।
और मजे की बात यह है कि यू एस हाउस जो रिप्रेजेंटेटिव है उसने एक तिब्बत बिल भी पास किया है।
Hello friends, welcome to our channel. जैसा कि आपने वीडियो में देखा, अमेरिका की नैन्सी पेलोसी सहित कुछ रिप्रेजेंटेटिव इंडिया आकर दलाई लामा से मिले। इस मुलाकात से जाहिर सी बात है चाइना बहुत नाराज़ है। चाइना ने तो अमेरिका को वार्निंग तक दी थी कि वो दलाई लामा से कोई मीटिंग ना करे। तो अब इस इवेंट से चाइना काफ़ी परेशान हो गया है। अमेरिका के इस कदम से ये साफ हो गया है कि अमेरिका मानता है कि तिब्बत चाइना का हिस्सा नहीं है। ये सब देख पाकिस्तान भी बहुत चक्का रह गया है। आपका इस पर क्या विचार है, आप हमें वीडियो पर कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं।
दोस्तों, दो बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। एक डेवलपमेंट तो ये है कि यू एस लॉ मेकर्स जो हैं उन्होंने तिब्बतन पार्लियामेंट का दौरा किया है, Tibetan parliament in exile in India, जो कि धर्मशाला के अंदर है। आप को याद होगा कि धर्मशाला में आपने अक्सर सुना होगा क्रिकेट मैच जो है वो होता है। ये बेसिकली it's in Himachal Pradesh के अंदर है ये टेरिटरी, नियर ये कश्मीर आपको पता है उसके बॉर्डर के करीब ही आ, आपको नज़र आएगी ये। आ, ये वही जगह है जहाँ पे एक पठानकोट का वाक़या हुआ था, तो ये उसे बिल्कुल नज़दीक ही है। खैर एनी how, Chandigarh से ऊपर, जलंधर से ऊपर, मनाली के साथ। सो बहरहाल, और ये जो यू एस लॉ मेकर्स हैं, इनमें जो प्राइमरीली लॉ मेकर्स हैं उनमें से दो को मैं पर्सनली जानता भी हूँ और मिला भी हूँ। एक यू एस लॉ मेकर हैं, उनका नाम है एमी बेरा, और दूसरे जो हैं वो ग्रिगोरी मीक्स। ये हाउस फॉरेन रिलेशंस कमेटी के चेयरमैन होते थे। And once I had the opportunity to meet them in Islamabad, तब मुझे यू एस एम्बेसडर ने बुलाया था uh, इनसे मुलाकात के लिए। और uh, तो मैं एमी बेरा और ग्रिगोरी मीक्स को जानता हूँ जो इस डेलीगेशन का हिस्सा है, और बड़े वो जिसे कहते हैं ना बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बहरहाल ये ऐसे लग रहा है कि इंडिया और चाइना की वो जो जिसे कहते हैं ना जो डिप्लोमेटिक जंग है वो तेज़ होती जा रही है। तो दूसरा इम्पोर्टेंट इवेंट है और जिसको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, इसके ऊपर कल भी हमने थोड़ी सी बात की थी, और वो ज़ाहिर बात है वो है भारत के अंदर जो अमेरिका के जो एन एस ए हैं, जैक सुलिवन का दौरा, बड़ा इम्पोर्टेंट दौरा है वो, और उसमें से बहुत कुछ जो है वो निकल रहा है, निकलेगा। और I personally understand कि ये एक फ्यूचरिस्टिक चीज़ है। इसमें एक चीज़ ये भी इम्पोर्टेंट है कि कल ही मेरा ख्याल है, if I am not wrong, या दो दिन पहले निखिल गुप्ता जो है उसकी भी एक्सट्रेडिशन हुई है चेक रिपब्लिक से। सो it means कि national security adviser Jake Sullivan एक ताउन करने आए हैं, ताल्लुकात को आगे लेके जाना चाहते हैं, और साथ में वो जो पिछली चीज़ है, पिछला जो ताल्लुक है, जो पिछले रिलेशंस हैं और जो पिछले मामलात हैं, उनको वो भूले नहीं हैं। सो दोनों चीज़ें जो हैं उनको समझने की ज़रूरत है, और इस हवाले से ये चीज़ जो है वो सामने आई है। हुआ ये है कि एक तरफ से तो ज़ाहिर बात है कि चाइना ने रिएक्ट किया है। आप देखिए ना, इंडिया ये स्पेस प्रोवाइड कर रहा है, इंडिया ये स्पेस प्रोवाइड कर रहा है अमेरिकन्स को, ये स्पेस कोई और मुल्क प्रोवाइड नहीं कर सकता।
ये मुल्क स्पेस कोई और मुल्क प्रोवाइड नहीं कर सकता। अब मैं उस पर तो बात करता हूँ कि जो एन एस ए जी जो जैक सुलिवन का दौरा है, जो क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ के हवाले से जो मीटिंग हुई है, उस पर क्या फर्दर डिस्कशन क्या हुई है। लेकिन आपको पता है कि former U S speaker Nancy Pelosi वो भी वहाँ पहुँची है। और और मज़े की बात यह है कि यू एस हाउस जो रिप्रेजेंटेटिव है उसने एक तिब्बत बिल भी पास किया है। सो ये आप देखेंगे एक नई जंग जो है डिप्लोमेटिक शुरू हो गई है। इसके साथ हम देखते हैं कि जो चाइनीज़ एम्बेसी है इंडिया के अंदर, उन्होंने भी एक आ, आ, जिसे कहते हैं ना प्रेस स्टेटमेंट जारी की है, जिसमें वो कहते हैं कि जो दलाई लामा है वो प्योर रिलीजियस फिगर नहीं है, एक पॉलिटिकल एग्जाइल्ड फिगर है जो कि एंटी चाइना सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, लेकिन उन्होंने मज़हब का सहारा लिया हुआ है। ये चाइनीज़ एम्बेसी जो दिल्ली के अंदर है ये वो कमेंट कर रही है और वो कह रहे हैं कि हम अमेरिका को कहते हैं कि वो जो एंटी चाइना सेपरेटिस्ट नेचर है कि जो दलाई ग्रुप है आ, उसकी उसको सपोर्ट ना करे, और अमेरिका ने जो हमारे साथ कमिटमेंट की हुई है, ठीक है जी, उन कमिटमेंट्स पे पूरा उतरे।
तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी बजाना मत भूलिएगा। Thank you.